हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को हिट करके ऑल ज़रूर सिलेक्ट करना। अगर आप चाहो तो एक और चैनल भी है FREE STOCK MARKET CLASSES, इस दूसरे चैनल को भी आप चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो, बेल आइकन को हिट करके और ज़रूर सिलेक्ट कर सकते हो। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। आप सभी लोगों को पता है Stock Market में कोई ना कोई बड़ा इवेंट यहाँ पे आता रहता है। अ, जैसे कि अगर मैं बात करूँ तो आप सभी लोगों को पता है सोलार पावर से रिलेटेड बहुत ज़्यादा बातचीत अभी फिलहाल के यहाँ पे चल रही है, इलेक्ट्रिक व्हीकल की बहुत सारी बातचीत यहाँ पे चल रही है। तो वैसे ही दोस्तों अभी का फिलहाल का जो माहौल है आप सभी लोगों को पता है कि जब भी फेब नज़दीक आता है तो कौन सा माहौल नज़दीक आता है, बजट का। तो दोस्तों बजट से रिलेटेड बहुत सारी खबरें अभी म-, मतलब अगर आप चेक कर सकते हैं आज के दिन भी दो तीन वीडियो बजट से ही रिलेटेड हो सकते हैं। कल के दिन की भी अगर हम लोग बात करें तो बहुत सारे एंड स्टॉक से रिलेटेड ये सारी चीज़ें रहती है तो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है। कुछ स्टॉक ऐसे रहते हैं कि आपको आराम से बहुत ही ज़्यादा रिटर्न्स भी दे सकते हैं, तो इसलिए हर एक वीडियो यहाँ पे इंपॉर्टेंट होने वाला है। सो शुरुआत भी दोस्तों यहाँ पे बजट से रिलेटेड होने वाली है वीडियो में। ऑब्वियसली बहुत ही कॉमन सेंस वाली बात है कि बजट तो हम लोग को अभी फेब मंथ में ही इससे रिलेटेड ऑफिशियली अनाउंसमेंट होते हुए देखने को मिलेगी। निर्मला सीतारमन जी पूरे देश के सामने बजट पेश करेगी। सो अभी तक जितनी भी खबरें आएंगी, जितने भी वीडियोज आएंगे, वो सारे के सारे रिपोर्ट्स के जरिए आएंगे कि ऐसा हो सकता है करके। सो वही पॉसिबिलिटी के और से अगर हम लोग बात करें तो कौन-कौन से खबरों के ऊपर फोकस रखना चाहिए, तो इससे रिलेटेड वीडियोस अभी यहाँ पे आने वाले हैं। सो दोस्तों आज के दिन की अगर हम लोग बात करें तो दोस्तों यहाँ पे रेलवे से रिलेटेड, यस रेलवे से रिलेटेड बहुत बड़ी-बड़ी खबरें यहाँ पे सामने आ रही, जिसके चलते हम लोग कह सकते हैं बजट जब भी यहाँ पे अनाउंस होगा रेलवे स्टॉक्स की ओर बहुत ही ज़्यादा खास यहाँ पे ध्यान दिया जाने वाला है। एंड अभी की जो न्यूज़ है दोस्तों वो बिल्कुल नई न्यूज़ है, फ्रेश न्यूज़ है। सो देख लेते हैं यहाँ पे किस चीज़ की यहाँ पे फिलहाल तो बातचीत यहाँ पे चल रही है। सो रेलवे के लिए दोस्तों यहाँ पे NATIONAL RAIL PLAN, वापस मैं कहना चाहूँगा NATIONAL RAIL PLAN 2030 का ऐलान यहाँ पे किया जा सकता है। अभी NATIONAL RAIL PLAN यहाँ पे मतलब इसमें क्या होने वाला है तो दोस्तों बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को यहाँ पे नई नई देखने को मिलेगी। सबसे पहले 10 नई ट्रेन चलाने से रिलेटेड घोषणा यहाँ पे हो सकती है, 10 नई ट्रेन। सो एग्जैक्टली ये 10 नई ट्रेन क्या रहेगी, क्या इसका फीचर रहेगा, किसको फायदा यहाँ पे हो सकता है, धीमे धीमे हम लोग आगे यहाँ पे बढ़ेंगे। सबसे पहले मेन बात, आप सभी लोगों को पता है हर एक चीज़ के लिए, हर एक सेक्टर के लिए बजट फिक्स किया जाता है। एंड रेलवे के लिए जितना भी बजट है अभी फिलहाल एक्स वाई जेड आप कितना भी बोल सकते हैं, उसमें प्लस 15% की बढ़ोतरी हो सकती है। मतलब आप अंदाज़ा लगा सकते हो और 15% से बजट यहाँ पे बढ़ सकता है। ये फिगर ऊपर नीचे हो सकता है पाँच दस परसेंट, बट इतना बात फिलहाल की जा रही है कि एवरेज 15 परसेंट तक बजट बढ़ाया जा सकता है रेलवे के लिए। रेलवे के ऊपर ज़्यादा खर्च किया जाएगा उसके बिजनेस को और भी बड़ा बनाने के लिए। तो नो डाउट हम कह सकते हैं रेलवे स्टॉक्स को और भी, मतलब रेलवे कंपनीज को और भी ज़्यादा बिजनेस मिलेगा, उनकी हम लोग को बैलेंस शीट स्ट्रॉन्ग होते हुए देखने को मिल सकती है, पी एन एल स्ट्रॉन्ग होते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं। अल्टीमेटली ये सारी चीज़ें उन रिस्पेक्टिव स्टॉक्स में तेज़ी लाने के ही संकेत यहाँ पे दे रहे हैं। बट ये देखना पड़ेगा इंडिविजुअल बेसिस के ऊपर किसको क्या बिजनेस मिल रहा है, किसको कितना ज़्यादा फायदा यहाँ पे हो सकता है। सो यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं NATIONAL RAIL PLAN 2030 का ऐलान हो सकता है, 10 नई ट्रेनें आ सकती है एंड 15% बजट, रेल बजट बढ़ाने का भी प्रस्ताव यहाँ पे फिलहाल देखने को मिल रहा है। तो दूध का दूध पानी का पानी तो फेब में ही हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो एक बहुत बड़ा मेगा टारगेट सरकार लेकर यहाँ पे चल रही है। कौन सा मेगा टारगेट कि यहाँ पे जो रेलवेज भी चलती है, जो रेलगाड़ियाँ भी चलती है, उसमें भी आप लोगों ने देखा होगा जो इंजन रहता है उसमें क्या रहता है, डीजल रहता है। तो दोस्तों यहाँ पे फिलहाल बातें चल रही कि सरकार ये भी टारगेट लेकर चल रही कि 100% इलेक्ट्रिफिकेशन रेलवे का यहाँ पे करने का टारगेट यहाँ पे रख रही है। देखिए जो अंदर एक सिटी टू सिटी घूमती है रेलवेज, या फिर हम लोग कह सकते हैं मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में हम लोग को जो रेलवेज देखने को मिलती है वो इलेक्ट्रिक के ऊपर ही जो रहती है, हम लोगों ने देखा है इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर ही चलती है। बट जो बाहर की जो ट्रेनें रहती है लंबे पैरों की अगर हम लोग बात करें, उसमें हम लोग को डीजल का इस्तेमाल होते हुए देखने को मिल रहा है। तो उसको भी 100% इलेक्ट्रिफिकेशन के अंदर लाने का प्रस्ताव यहाँ पे सामने है। मतलब हम लोग कह सकते हैं दोस्तों जो बाकी की जो बड़े रेलवे जो रहती है, जो बड़े इंजन वाली जो रेलवे रहती है, जो गाँव के लिए अगर हम लोग बात करें लेकर जाने के लिए जो इंजन रहता है वो डब्बे को खींचती है, तो उसको यहाँ पे बताया जा रहा है दोस्तों कि यहाँ पे उन इंजन्स को यहाँ पे हाइड्रोजन या फिर बायोफ्यूल से यहाँ पे चलाने की बातें यहाँ पे की जा रही है। सो एक बहुत बड़ा यहाँ पे मतलब हम कह सकते हैं अगर ऐसा हुआ तो बहुत बड़ा ऐलान यहाँ पे रहेगा एंड बहुत ही पॉजिटिव ऐलान रहेगा, जो कि हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं। खास करके फॉरेन इन्वेस्टर इन चीज़ों को ज़रूर फोकस में यहाँ पे रखेंगे, क्योंकि ऐसी चीज़ें जिसके चलते पोल्यूशन कम होगा तो नो डाउट वहाँ पे उनका इन्वेस्टमेंट भी हम लोग को बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकता है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें दोस्तों यहाँ पे नो डाउट यहाँ पे प्रेजेंटेशन खराब है, आपको पॉइंट्स याद रखने पड़ेंगे या फिर अगर आप नोट कर रहे हो तो आपको चीज़ें समझ में आएगी। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों यहाँ पे प्राइवेट कंपनियाँ। यस दोस्तों, प्राइवेट कंपनियाँ भी यहाँ पे शामिल करने से रिलेटेड प्लान यहाँ पे चल रहा है। अभी प्राइवेट कंपनियाँ का प्रॉब्लम क्या हो रहा है कि IRCTC भी उसमें अगर देखा गया दोस्तों तो पार्टिसिपेट करते हुए देखने को मिल जाता है। जब भी प्राइवेट से रिलेटेड बातें आती है टेंडर भी ओपन हो जाता है एंड बहुत सारे प्राइवेट प्लेयर इसीलिए नहीं आते क्योंकि सबको पता है बाय डिफॉल्ट चीज़ें घूम फिर कर वो प्राइवेट बोलते हुए IRCTC के ही पक्ष में जाएगी एंड उसका फ़ायदा सरकार को भी मिलता है। इसलिए बहुत सारे लोग प्लान में पहले पार्टिसिपेट ही नहीं करते और जिन्होंने किया भी था बीच में प्राइवेट से रिलेटेड ट्रेनें चलाने से रिलेटेड उनमें से मैक्सिमम लोगों ने बाद में विड्रॉ कर लिया कि वो कहते हैं कि फ़ायदा तो IRCTC को ही होगा, तो फिर हम लोग पार्टिसिपेट करके क्या फ़ायदा। तो ये भी एक प्रस्ताव यहाँ पे रखा जा सकता है। ये सारी इफ़ बट वाली चीज़ें फिलहाल तो यहाँ पे बताई जा रही है। देन दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो जो लंबी अवधि की जो ट्रेनें रहती है यहाँ पे एक स्टेट से दूसरे स्टेट्स पे हम लोग को जाते हुए देखने को मिलती है, वो जो ट्रेन के जो डिब्बे रहते हैं दोस्तों उसको एल्यूमिनियम का करने का प्लान यहाँ पे चल रहा है। यस, अगर ऐसा यहाँ पे होता है तो और भी हम लोग को अच्छी चीज़ें यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिल सकती है। वो वजन में बहुत ही ज़्यादा हल्के भी होते हैं। सो ये भी एक प्रस्ताव यहाँ पे सामने आ सकता है। देन अगर हम लोग देखा जाए तो यहाँ पे और भी कुछ ऐसे स्टेशन यहाँ पे सिलेक्ट किए गए, पाँच मेजर स्टेशन भी रहेंगे जिनको बहुत ही आधुनिक तरीके से बनाने का प्रस्ताव भी यहाँ पे सामने रखा हुआ है। बहुत ही हाई क्लासेस अगर हम लोग यहाँ पे बात करें वैसे ये स्टेशन यहाँ पे बनेंगे और धीमे धीमे करके इन स्टेशन के नंबर्स हम लोग को बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। सो बहुत सारी चीज़ें हम लोग को यहाँ पे फिलहाल रेलवे से रिलेटेड देखने को यहाँ पे मिल रही है। तो ये आने वाला बजट रेलवे के लिए बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है, इतना तो हम लोग कह सकते हैं। देखिए एक सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है, कौन सा इंपॉर्टेंट चीज़, जब भी ऐसी खबरें आती है ना, ये सारी खबर किस कहाँ से आ रही है, रिपोर्ट्स के जरिए, ऐसा हो सकता है, तो ये ना उम्मीदें भी बढ़ा देती है। और आपको पता है कि अगर उम्मीद की तरह अगर बजट में चीज़ें नहीं हुई तो डिसअपॉइंटमेंट ईजिली झलक जाती है, तो स्टॉक्स में गिरावट भी होती है। तो ये एक बर्डन भी रहता है कि क्या सरकार ने ये सारी बातें फिलहाल ये रिपोर्ट्स के जरिए सामने आ रही है, क्या वो वाकई में सच है। अभी तो हम लोग उम्मीद लेकर चलेंगे कि ऐसा ऐसा होना चाहिए। दस एक्स्ट्रा ट्रेनों की जो बात आ रही है, एल्यूमिनियम ट्रेन की बात आ रही है, इलेक्ट्रिफिकेशन हंड्रेड परसेंट इलेक्ट्रिफिकेशन की बात आ रही है, ऐसा तो होना चाहिए। क्या ऐसा होगा? तो ये देखना अभी इंपॉर्टेंट यहाँ पे होने वाला है। अगर नहीं हुआ तो समझ लेने का कि वो जो, जो भी चीज़ें थी वो यहाँ पे एक अनुमान चल रहा था या फिर अफवाह थी, ऐसा भी हम लोग बोल सकते हैं। बट इतना मैं कह सकता हूँ कि ये RAILWAY BUDGET से रिलेटेड कोई ना कोई खास बात तो ज़रूर यहाँ पे रहने वाली है। रेलवे से रिलेटेड जो सेक्टर है उनके हाथ तो खाली नहीं रहेंगे बजट से रिलेटेड, इतना तो हम लोग यहाँ पे ज़रूर कह सकते हैं। और दोस्तों इसी के चलते कुछ स्टॉक्स है जिनके ऊपर फोकस रखना है, जो कि वेल नोन स्टॉक्स है, इसमें कोई ज़्यादा रॉकेट साइंस वाली बातें नहीं है। कुछ स्टॉक्स मैं आपके सामने रखना चाहूँगा। एक है B H E L, yes भेल की अगर बात करें तो आप इसको यहाँ पे ज़रूर फोकस में यहाँ पे रख सकते हो। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो दोस्तों IRFC railway से रिलेटेड जितना भी फाइनेंस प्रोवाइड करने का ये एक एन बी एफ सी है, तो इसी का ये काम है। जिन्होंने भी इसमें निवेश किया है वो बहुत ही ज़्यादा नाराज़ है, क्योंकि स्टॉक में अभी तक लगभग एक साल होने आ गया, कोई मूवमेंट नहीं है यहाँ पे। बट जितना छोटा स्टॉक उतना तो पेन झेलना पड़ेगा। देख लेते हैं कब तक ये ऐसा ही चलेगा। RVNL की बात करें, ये एक ज़रूर आप लोग फोकस में यहाँ पे रख सकते हो। देन RAILTEL, RAILTEL से रिलेटेड ये एक इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे रहेगी। RAILTEL जब भी सामने आता है तो इंटरनेट सामने आ जाता है। तो दोस्तों जो भी यहाँ पे जो मेट्रो सिटीज़ है उसके अंदर भी जो रेलवेज यहाँ पे चलती तो उनकी कनेक्टिविटी और भी स्ट्रॉन्ग करेंगे। प्लस बाकी की जो भी स्टेशन है वहाँ पे वाईफाई बैठाने का भी काम यहाँ पे सामने आ चुका है, तो उसका तो कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे हम लोग को RAILTEL को ही मिलते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकता है, क्योंकि ऑलरेडी इनके पास ऐसे बहुत सारे टेंडर्स यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे रेलवेज की ओर से मिल चुके थे इनको।
नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो सबका चहेता IRCTC रेलवे में अगर देखा गया तो अल्टीमेटली सबसे ज़्यादा बेनिफिट इसी को हम लोग को पहुंचते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाता है। तो ये सारे स्टॉक्स है दोस्तों जो कि रडार के ऊपर ज़रूर यहाँ पे आने वाले हैं। सो बजट से पहले ऐसी हलचलें हम लोग को बहुत सारी देखने को मिलती है, पॉसिबिलिटी की दुनिया यहाँ पे क्रिएट हो जाती है। अभी ये होगा नहीं होगा ये तो वक्त ही बताएगा, बट फिलहाल इतनी सारी खबरें यहाँ पे सामने आ रही है। अगर इसमें से अगर फिफ्टी परसेंट भी सच हो गई, राइट, हंड्रेड परसेंट होना बहुत मुश्किल हो जाता है एक ही टाइम पे इतना सब कुछ घोषणाएं करना, बट स्टिल फिफ्टी सिक्सटी परसेंट भी अगर सच हो जाती है तो हम कह सकते हैं ये आने वाले जो नेक्स्ट साल तक रहेगा वो रेलवेज के लिए और भी अच्छा खासा यहाँ पे हो सकता है। सो नो डाउट इन सारे स्टॉक्स के ऊपर आप लोग ज़रूर यहाँ पे फोकस बना के रख सकते हो। कोई भी बजट से पहले ब्लाइंडली निवेश नहीं करना है, आपके पास कोई ठोस कारण होना चाहिए, एटलीस्ट कंपनी के रिजल्ट या फिर कोई वजह, उसके बावजूद अगर आप लोग खरीद रहे हो तो फिर वो तुक्का जैसे साबित हो सकता है। तो इसीलिए अभी हम लोग देखेंगे बजट यहाँ पे आएगा और उसके बाद इंडिविजुअली कंपनी का परफॉर्मेंस कैसा है उनको भी हम लोग स्टडी करेंगे, एंड बाद में अगर हमें लगा कि यहाँ पे कोई कंपनी अच्छी कर रही है तो हम लोग ज़रूर उसको ऐड भी करके अपने पोर्टफोलियो में भी जगह यहाँ पे दे सकते हैं। सो फिलहाल आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। अगेन माफ़ी मांगना चाहूँगा प्रेजेंटेशन से रिलेटेड, क्योंकि चीज़ों को सिर्फ सुनना इतना ईजी नहीं है एब्जॉर्ब करने के लिए, बट स्टिल जैसे मैंने कहा कि यहाँ पे जो कंटेंट है वो आप तक पहुँचना चाहिए। अगर प्रेजेंटेशन को ज़्यादा फोकस में रखा गया तो फिर बहुत ही लेट इन्फॉर्मेशन आप तक यहाँ पे पहुँच सकती है। सो आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो ज़रूर लाइक एंड शेयर यहाँ पे कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।